दोस्तों, आज के दौर में English सिर्फ एक लैंग्वेज ही नहीं, उससे भी कुछ बढ़ के है। ऐसा नहीं है कि English आपकी इंटेलिजेंस का कोई पैमाना है, लेकिन फिर भी इंटरनेशनल लैंग्वेज होने की वजह से इसकी इम्पोर्टेंस अपने आप बढ़ जाती है। दोस्तों, गाँव हो या शहर, आजकल हर कोई चाहता है कि वो अच्छी English बोले। अगर कोई इंसान आपसे कम इंटेलिजेंट है या कम टैलेंटेड है, लेकिन English बोलना जानता है, तो वो दूसरों की नज़रों में आपसे ज़्यादा टैलेंटेड दिखाई देता है। दोस्तों, ये पैमाना कहीं से भी सही नहीं है, लेकिन ये इस समय की एक कड़वी सच्चाई है। स्कूल चाहे गवर्नमेंट हो या प्राइवेट, English तो सभी को पढ़ाई जाती है, लेकिन दोस्तों फिर भी गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे इस मामले में थोड़ा पीछे रह जाते हैं। दोस्तों, इसका कारण क्या है? इसका सिंपल सा रीज़न ये है कि उन्हें सही माहौल नहीं मिल पाता है। ऐसा नहीं है कि वो English समझ नहीं पाते या फिर उन्हें English बिल्कुल नहीं आती, लेकिन दिक्कत होती है सिर्फ दूसरों के साथ English में बात करने की। English बोलना और English समझना दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। तो दोस्तों, चलिए देखते हैं कि आप क्यों English नहीं बोल पाते और इसमें कैसे आप इम्प्रूवमेंट करके आप Fluently English बोल सकते हैं। अगर आप भी english speaking के लिए कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि डोंट थिंक अबाउट grammar. अगर आप English बोलना चाहते हैं तो आप grammar के बारे में ना सोचें। ज़्यादातर लोग जिनकी पहली भाषा हिंदी है या फिर कोई दूसरी लैंग्वेज है, वो English में बात करना सीखना चाहते हैं, लेकिन लाख कोशिशों के बाद भी वो ठीक से English नहीं बोल पाते। ऐसा क्यों है? क्योंकि वो english grammar को सीखने पर ज़्यादा फोकस करते हैं और english grammar के रूल्स में फंसकर रह जाते हैं। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि english grammar की कोई इम्पोर्टेंस नहीं है, लेकिन अगर आप English बोलना सीखना चाहते हैं तो इसकी इम्पोर्टेंस थोड़ी सी कम हो जाती है। दोस्तों, grammar की इम्पोर्टेंस एग्जाम्स में ज़्यादा होती है, लेकिन 95% लोग ग्रामेटिकली करेक्ट English नहीं बोलते, इसलिए इस पर ज़्यादा जोर ना दें। दोस्तों, इसके लिए हम एक छोटे बच्चे का एग्जाम्पल ले सकते हैं। जब वो बच्चा बोलना स्टार्ट करता है तो वो ग्रामेटिकली हिंदी जो बोलता है वो करेक्ट नहीं बोलता है, वो कुछ टूटे फूटे शब्द यूज करता है और धीरे धीरे बोलना सीख जाता है। वैसा ही दोस्तों हमारा English के साथ है। हम स्टार्टिंग में टूटी फूटी English बोलेंगे, ग्रामेटिकली हम करेक्ट नहीं बोलेंगे, बट धीरे धीरे हम Fluently English बोलना सीख जाएँगे। दोस्तों, हमारा दूसरा पॉइंट ये है कि आप ये सोचना छोड़ दें कि लोग क्या सोचेंगे। बहुत से लोग इस बात से डर के या शर्म की वजह से दूसरों के साथ English में बात नहीं करते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर उन्होंने कोई लाइन गलत बोल दी या फिर grammar का सही तरीके से यूज़ नहीं किया या फिर कोई गलत वर्ड बोल दिया तो लोग उनका मजाक उड़ाएँगे। लेकिन दोस्तों, रियल में ऐसा नहीं होता है। हर किसी के मन में अपने लिए इनसिक्योरिटी फील होती है, इसलिए ये सोचना बंद कर दें, जो आता है आपको उसे खुलकर बोलें। दोस्तों, हमारा थर्ड पॉइंट ये है कि आप English में सोचना शुरू करें।
आप में से बहुत से लोग हैं जो english बोलना चाहते हैं लेकिन एक गलती कर देते हैं। वो गलती है मन में हिंदी टू English ट्रांसलेशन करना और फिर जवाब देना। इसकी वजह से आपका दिमाग ऑटोमेटिक प्रोसेसिंग नहीं कर पाता है। इसलिए मन में हिंदी के बजाय English में सोचना शुरू करें, फिर चाहे वो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट क्यों ना हो। दोस्तों, vocabulary के बारे में ना सोचें। जनरली हम English में बातचीत करने के लिए हमें हज़ार से पंद्रह सौ वर्ड्स की ज़रूरत होती है। बाकी दोस्तों धीरे धीरे एक्सपीरियंस के साथ आते रहते हैं, इसलिए आप बेवजह वर्ड्स को रटने की आदत ना डालें। उसको Fluently अपने वर्ड्स में यूज़ करें और फिर English में बात करें। बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट वर्ड्स को भी याद करने की ज़रूरत नहीं है। आप जनरली जो कॉमन वर्ड्स होते हैं उन्हें यूज़ करें। जो डिफ़िकल्ट वर्ड है वो एडवांस लेवल के English में आते हैं, तो उनको बाद में practice करें। पहले आप जनरली जो वर्ड्स कॉमन वर्ड्स हैं उनको बोलने की कोशिश करें। दोस्तों, हमने पहले बात की थी इन्वायरमेंट की। इन्वायरमेंट क्या होता है कि इन्वायरमेंट में वो सभी चीज़ें आती हैं जो आपको कुछ सिखाने में मदद करें। अगर अच्छी तरह से English में बातचीत करना आप सीखना चाहते हैं तो फिर कुछ समय के लिए English में ही फिल्में देखना, टीवी सीरियल्स देखना, न्यूज़ देखना आप स्टार्ट कर दें। इसके साथ साथ English में ही न्यूज़पेपर और मैगजीन्स पढ़ना स्टार्ट कर दें। उनको देखने के साथ साथ आप वर्बली उन वर्ड्स को यूज़ करें। जब आप कोई मूवी या फिर कोई टीवी सीरियल आप देख लेते हैं तो आप उसको समराइज करके अपने वर्ड्स में उसको बनाएं और फिर आप मिरर के सामने उसे बोल सकते हैं या फिर अपने किसी फ्रेंड के सामने भी उस मूवी को स्टोरी में बना के आप उसे बोल सकते हैं। दोस्तों, जितना हो सके English में बात करें। अगर आपको हेजिटेशन फील होती है तो आप उनसे भी बात कर सकते हैं जिन्हें बिल्कुल English नहीं आती। इससे आपको कोई शर्म भी महसूस नहीं होगी, क्योंकि जो आप बोल रहे हैं उसे वैसे भी कुछ समझ आने वाला नहीं है। उसे लगेगा कि आप फर्राटेदार English बोल रहे हैं। इससे आपकी practise भी हो जाएगी और आपको हेजिटेशन भी नहीं होगा और ऐसा करने से धीरे धीरे आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी इंक्रीज होगा। साथ ही आप उन लोगों से थोड़ी दूरी बना के रखें जो आपको डीमोटिवेट करते हैं। दोस्तों, हम बात करते हैं कि आप गलतियां करने से ना डरें। अगर आपको लगता है कि बोलते समय आपसे कुछ गलतियां हो रही हैं तो आप इससे घबराएं नहीं। अगर आपसे गलतियां नहीं हुई तो इसका मतलब है कि आपने कुछ सीखा ही नहीं। इसलिए English में बातचीत करते वक्त ये मत सोचें कि आपने सही टेंस का यूज़ किया है या नहीं, वर्ड्स का यूज़ सही किया है या नहीं। ये सब चीज़ें टाइम के साथ अपने आप सुधर जाएंगी। अब दोस्तों, हम बात करते हैं कि आप परफेक्शनिस्ट बनने की कोशिश ना करें। इस बात का ध्यान रखें कि शुरुआत से ही परफेक्शनिस्ट बनने की कोशिश ना करें। लगभग सभी लोग पहले दिन से चाहते हैं कि वो एकदम से परफेक्ट हो जाएं, फटाफट अंग्रेजी बोलने लगे, जो कि गलत थिंकिंग है। हर चीज़ लर्निंग और टाइम के साथ ही आती है, इसलिए अपने आप को थोड़ा टाइम ज़रूर दें। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने आपको कुछ ऐसे टिप्स और आइडियाज़ बताए हैं जो कि आपको English में बोलने में हेल्प करेंगे और आपकी English speaking में फ्लुएंसी भी लाएंगे। लेकिन क्योंकि दोस्तों English speaking में फ्लुएंसी लाने के लिए आपको इसमें परफेक्ट बनना होता है, इसलिए आपको इसमें थोड़ा पेशेंस भी रखना पड़ेगा। कीप लर्निंग जब तक कि आप इसमें एक परफेक्शनिस्ट नहीं हो जाते हैं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और पसंद भी आई होगी। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।